हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं VNR Classes, मैं हूं प्रहलाद, लेके आऊं आज स्पेशली आपके लिए यहां पे ओरिजिन ऑफ कल्टीवेटेड प्लांट्स का ये हमारा फर्स्ट पीपीटी चल रहा है। इसमें हमने दो लेक्चर क्लास कंप्लीट कर लिया है। आज हम लोग देखेंगे स्पेशली Vavilov का कंट्रीब्यूशंस कि आखिर क्या रहा Vavilov का कंट्रीब्यूशंस स्पेशली इसी सीरीज में, यानी origin of cultivated plant series, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। इसमें हम कुछ ग्राफ्स देखेंगे, कुछ थ्योरी देखेंगे, कुछ और उनके अलग-अलग जोन्स को देखेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। उससे पहले बता दें कि यदि आप अभी तक हमारे कोर्सेज में इनरोलिंग नहीं किए हैं तो हम आपके लिए ठीक हंड्रेड रुपए पर मंथ के हिसाब से एक पूरा सब्जेक्ट लेके आए हैं, यानी बारह सौ रुपये महीने और साल का, वन ईयर का, और बारह सौ रुपये है पूरा Botany के लिए और Chemistry के लिए और आपके Zoology के लिए। तो आप अब भी जाके B.Sc के कोर्सेज में इनरोल कर लीजिए। अधिक से अधिक इनरोलिंग चालू हो गई है, बच्चे ले रहे हैं कोर्सेज। अगस्त तक सारे ऑफ किए गए हैं, सिक्सटी परसेंट ऑफ चल रहे हैं सिलेबस। और उसी अकॉर्डिंग में हमारे आता है VNR Classes का ऑफिशियल एंड्रॉयड एप्लीकेशंस, जहां से सारे course, PDF notes, exam support, ठीक, बाकी, अ, जो प्रैक्टिस सीट्स हैं वो इसी जगह मिलेंगी। कहाँ पे? VNR Classes, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहाँ पे हम देते हैं B.Sc के लिए प्योर मटेरियल B.Sc लेवल से। और आप यदि हमारे यूट्यूब चैनल पे हैं तो आपको एक थोड़ा सा, अ, कष्ट करना पड़ेगा, एक सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसको दबाकर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट नोटिफिकेशन मैं लगातार आपको अपडेट करता रहूं, जिससे आप Zoology, Botany, Chemistry में सबसे आगे रहे अपने नॉलेज बेसिस पे। ठीक, तो चलते हैं, बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ, देखते हैं कि क्या कहता है हमारा टॉपिक। तो हमने क्या देखा था, हमने कुछ पॉइंट्स को डील कर लिया था। क्या हमने कुछ पॉइंट्स को डील कर लिया था और उसी पॉइंट्स के सीरीज में हमारा पहला पॉइंट्स क्या था, हम लोग यहाँ पे क्या देखते हैं, हम लोग स्पेशली कंटेंट स्ट्रक्चर्स देखते थे। क्या देखते थे? कंटेंट स्ट्रक्चर्स की बात करते थे। और कंटेंट स्ट्रक्चर्स में हम लोग बेसिक टर्मिनोलॉजी को देख लिए थे और उसी बेसिक टर्मिनोलॉजी में हमारा इंट्रोडक्शन हो गया था। हमारा यहाँ पे centre of origin and diversity को हम लोग डील कर लिए थे एंड हम लोगों ने यहाँ पे प्राइमरी Centres of Origin को देख लिया था। उसके बाद हम लोगों ने सेकेंडरी Centres of Origin को डील कर लिया था एंड हम लोग कंट्रीब्यूशंस देख लिए थे किसके, डी कैंडले के, कि डी कैंडले का कंट्रीब्यूशंस क्या है, उसको कैसे देखा जाए, उनको हमने डील कर लिया था। आज हमारा क्लास बचता है Contributions of Vavilov, कि Vavilov का जो कंट्रीब्यूशंस रहा ओरिजिन ऑफ सेंटर्स में किसी प्लांट्स के लिए, कल्टीवेटेड प्लांट्स के लिए, वो क्यों रहा, कैसा रहा, क्या-क्या उन्होंने बताया, सबके बारे में आज के क्लास में डील करेंगे। हमने बताया था कि ये हमारे क्लास नंबर कितना होने वाला है, हम लोग ये क्लास नंबर थर्ड पढ़ने वाले हैं। क्या क्लास नंबर थर्ड पढ़ने वाले हैं। क्लास नंबर थर्ड में आपको आज का पूरा पूरा टॉपिक रिकमेंडेड होगा, इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा। तो चलते हैं टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं। अब देखते हैं नंबर फाइव, हमारा तीसरा लेक्चर क्लास है, आपको सारा सारा लेक्चर क्लासेस मिल जाएंगे। ठीक, नंबर फाइव में कह रहा है कंट्रीब्यूशंस ऑफ Vavilov. Vavilov ने स्पेशली कंट्रीब्यूशंस में बहुत बड़ा योगदान दिया है। वो उनकी यदि हम बात करें लाइफ स्पेन की, तो लाइफ स्पेन आपको दिखाई दे रहा होगा अठारह सौ सत्तासी से लेकर उन्नीस सौ तिरालीस तक, यानी अठारह सौ सत्तासी से उन्नीस सौ तिरालीस के बीच हमारे बीच रहे Vavilov. और उन्होंने क्या किया, एक, अ, पूरी पूरी इंडस्ट्री जो हमारी थी बॉटनिकल इंडस्ट्री, उसमें एक बूम लाने की कोशिश किया। और उन्होंने, अ, बताया कि अपने पूरे पूरे, अ, प्लांट्स की जो उन्होंने बुक लिखी थी उसके बारे में हम बात करेंगे, पहले उनको देख लेते हैं। ठीक, ये देखो क्या कह रहा है कि अठारह सौ सत्तासी से लेकर उन्नीस सौ चौरान, अ, तिरालीस तक इन्होंने स्पेशली इनकी लाइफ स्पेन रही और ये फेमस, अ, क्या थे, फेमस रशियन बायोनिस्ट थे। ठीक, तो बायोनिस्ट का मतलब होता है कि जो बॉटनिकल, अ, क्या होते हैं, और यहाँ पे बॉटनिस्ट का मतलब होता है या बॉटनिस्ट का मतलब, बॉटनिस्ट बोलते हैं इनको क्योंकि ये बॉटनी के बारे में बता रहे हैं। तो बॉटनी के, अ, फेवरेट एक वर्ड होती है जिसको बॉटनी में लोग स्टडी करते हैं। जब बॉटनी का सही तरीके से स्टडी करने वाले जो साइंटिस्ट होते हैं, जो पर्सन होता है, हम लोग उसे क्या बोलते हैं, बायो, अ, क्या बोलते हैं, बॉटनिस्ट बोलते हैं। वैसे ही हमारे पास जब Zoology का कोई स्टडी करता है हम लोग उसे जूलॉजिस्ट बोलते हैं। जब हमारे पास कोई Chemistry का ऐसा पर्सन कोई Chemistry को अच्छे तरीके से जानता हो, Chemistry को अच्छे तरीके से फील करता हो, तो हम लोग उसके क्या बोलते हैं, हम लोग उसे केमिस्ट बोलते हैं। ठीक, इस चीज को आपको पता होना चाहिए। आगे बात करता है इन्होंने क्या किया, इन्होंने ढेर सारे माइलस्टोन्स को कवर किया। किस, अ, रीजन्स में, इन्होंने स्पेशली एक रीजन चुना ओरिजिन ऑफ कल्टीवेटेड प्लांट्स के जो एक माइलस्टोन था, उस माइलस्टोन को कवर करते करते इन्होंने अपने ढेर सारे एविडेंस जो थे वो वेराइटी, जिनके इनके एविडेंस स्पेशली वेराइटी बेस्ड थे कि कौन सा प्लांट कल्टीवेटेड प्लांट्स का मतलब होता है खेती करने वाले, कौन कौन से ऐसे प्लांट्स थे जो जिस एरिया में उग रहे हैं, उनका ओरिजिन ऑफ सेंटर क्या है, उसके सारे क्राइटेरिया को इन्होंने जल्दी जल्दी कवर किया अपने इसी थ्योरी में। आगे बात करते हैं, इन्होंने स्पेशली ओबीडिएंट फॉर्म कहां से लिया ये वेराइटी, वेराइटी किससे पता चली, वेराइटी पता चली उसके मार्फोलॉजी से, उसके एनाटॉमी को देखा इन्होंने, उसके साइटोलॉजी को देखा, उसके जेनेटिक्स को देखा and plant geography. Plant geography का मतलब होता है कि प्लांट किस एरिया में, किस जियोग्राफिकल एरिया में पाया जा रहा है, उसे हम प्लांट जियोग्राफी की बात करते हैं। प्लांट जियोग्राफी एंड डिस्ट्रीब्यूशंस, देखो क्या बोल रहा है, एंड डिस्ट्रीब्यूशंस, ये इनके स्पेशली जोन रहे। तो ध्यान देना क्या क्या इनके जो, अ, स्पेशली वेराइटी वाले एड-, अ, क्या रहे एविडेंस रहे, वो किस पे ओबी-, ओबीडिएंट थे, वो ओबीडिएंट थे स्पेशली हमारे पास मार्फोलॉजी पे, एनाटॉमी पे, साइटोलॉजी पे, जेनेटिक्स में, प्लांट जियोग्राफी पे एंड डिस्ट्रीब्यूशंस पे। तो इन्होंने कुछ ऐसे टर्मिनोलॉजी को लिया जो सही तरीके से काम कर रहा था अपने सेंटर्स पे। ठीक, आगे बात करते हैं, इन्होंने कलेक्शन करना स्टार्ट कर दिया डाटाबेस प्लांट्स को, यानी जिस, अ, अलग-अलग जगहों से इन्होंने, अ, प्लांट्स को, अ, उठाना चालू किया, वहां से लेना रिसीव करना चालू किया और अच्छे तरीके से क्या अच्छे तरीके से जब इन्होंने प्लांट्स को स्टडी किया और उन प्लांट्स को कलेक्शन करना स्टार्ट किया तो इनके पास ढेर सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के वर्ल्ड के हर एक इलाके से, यानी वर्ल्ड के हर एक जोन से इन्होंने प्लांट्स को कहीं ना कहीं, अ, अपने पास ओरिजिन का, जितने भी ओरिजिन प्लांट्स थे उनको उन्होंने, अ, अपने पास लाने की पूरी चेष्टा की और लोगों के साथ मिलकर, अपने सहयोगियों के साथ मिलकर इन्होंने प्लांट्स के कलेक्शन में भागीदारी निभाया। और भागीदारी निभाते निभाते इन्होंने क्या किया, एक पूरे पूरे ऐसे बुक के पास पहुंच गए, ऐसे सीरीज के पास पहुंच गए जहां पे इन्होंने पूरे प्लांट्स को एक कैटेगराइज करके एक बुक पब्लिश करने की बात किया। इनकी जो पब्लिश्ड बुक थी वो कौन थी, स्पेशली बोल रहा है यहाँ पे ही पब्लिश्ड एज रिजल्ट इन 1926, यानी 1926 में इन्होंने अपने रिजल्ट को पब्लिश किया। क्या किया, रिजल्ट को पब्लिश किया जो स्पेशली ग्रेट कंट्रीज ऑफ, क्या बोल रहा है, सॉरी यहाँ पे ये कंसीडर्ड होते हैं, बोल रहा है ही considered that great centres, uh, centres of और, uh, यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशंस ऑफ our cultivated crops, यानी जितने भी हमारे कल्टीवेटेड प्लांट्स थे, क्या थे, कल्टीवेटेड प्लांट्स थे, उनकी ग्रेट सेंटर्स, यानी ग्रेट सेंटर ऑफ डिस्ट्रीब्यूशंस, यानी डिस्ट्रीब्यूशंस के बेसिस पे उनका जो अच्छा वाला सेंटर था वो क्या दिखा रहा था, कैसे उसके पूरे फिजियोलॉजी थे, सबको इन्होंने कहीं ना कहीं बताने की कोशिश किया। ठीक, आगे बात करते हैं, यहाँ पे बोलता क्या है, इन्होंने कब क्या कहाँ लिया, स्पेशली ये लोअर माउंटेनियस, क्या कहते हैं, माउंटेनियस प्लांट्स जो थे, हिल्स वाले प्लांट्स थे, ट्रॉपिकल प्लांट्स थे एंड सब ट्रॉपिकल रीजन थे, सब जगहों से इन्होंने प्लांट्स का कलेक्शन किया और प्लांट के कलेक्शन करने के बाद इन्होंने उनको कैटेगराइज किया। कितने पार्ट्स में कैटेगराइज करते हैं हम आगे देखेंगे भी कि इनके कुछ कुछ पार्ट्स होंगे। स्पेशली इन्होंने एक एरिया, एक जोन को रिकमेंड किया है जो हमको कहीं ना कहीं पढ़ने होते हैं। ठीक, आगे बात करता है इन्होंने, अ, यहाँ पे, अ, सेकेंडरी, देखो इन्होंने प्राइमरी ओरिजिन को भी दिखाया, इन्होंने सेकेंडरी ओरिजिन को दिखाया। प्राइमरी ओरिजिन उनको बोला गया, क्या प्राइमरी ओरिजिन उनको बोला गया जो सबसे बेसिक चीज थे, यानी जब प्लांट्स पहली बार जहां पाया गया, जैसे जो वाइल्ड एरिया होता है, जंगली एरिया होता है, उसको हम लोग बोलते हैं प्राइमरी सेंटर ऑफ ओरिजिन। और जो हमारे क्रॉप फसलें होती हैं, यानी, अ, खेती करने वाले फसलें हमारे गांव में जो हम लोग बोलते हैं, इनको हम लोग बोलते हैं centre, uh, sorry secondary centre of origin. तो प्राइमरी हमारे वाइल्ड प्लांट्स आएंगे और सेकेंडरी में हमारे क्रॉप प्लांट्स आते हैं। इस चीज को आप ध्यान दीजिएगा। एंड बात करते हैं अगले प्रोसेस पे। अगले प्रोसेस में इन्होंने क्या किया, इन्होंने नेचुरल एंड, इन्होंने क्या किया, जितने भी हमारे क्रॉस थे, क्या थे, जितने भी हमारे क्रॉस थे, क्रॉस को इन्होंने सही तरीके से दिखाया। ठीक, एक मिनट बेटा, चलो स्टूडेंट्स, तो बीच में कॉल आ गया था, उसको छोड़ देते हैं। तो हमने क्या देखा था कि इन्होंने स्पेशली प्राइमरी और सेकेंडरी के बेसिस पे, अ, दो ओरिजिन सेंटर निकाले। एक हमारा प्राइमरी ओरिजिन ऑफ सेंटर रहेगा, जो वाइल्ड प्लांट थे वो हमको कहाँ मिलते हैं, प्राइमरी सेंटर्स में मिलते हैं, और जो हमारे क्रॉप प्लांट्स होते हैं हम उन्हें क्या बोलते हैं, उनको सेकेंडरी सेंटर ऑफ ओरिजिन का नाम देते हैं। ठीक, इसी सीरीज में हमारे पास क्या आएगा कि हमारे पास स्पेशली, अ, इन्होंने नेचुरल आर्टिफिशियल तरीके से सिलेक्शन किया पूरे कैटेगरीज को, और सिलेक्शन करने के बाद इन्होंने क्या किया, इन्होंने एट, कितने बोल रहा है, एट, यानी आठ छोटे छोटे सेंटर्स में डिवाइड कर दिया। किसको, जितने भी हमारे कल्टीवेटेड क्रॉप प्लांट्स थे, क्या थे, कल्टीवेटेड क्रॉप प्लांट्स थे। Vavilov ने 1926 में जो अपनी, अ, थ्योरी यानी पब्लिश की थी, क्या थी, अपना रिजल्ट पब्लिश किया था, उसके बेसिस पे जितने भी कल्टीवेटेड प्लांट्स थे उसकी जो ओरिजिन होती है वो आठ, कितने, पाँच और ये तीन, आठ छोटे छोटे जो एरियाज हैं उनमें उन्होंने डिवाइड कर दिया। तो चलते हैं, देखते हैं कि ये आठ एरिया कौन-कौन सा था, ये आठ रीजन कौन-कौन सा था जो हमको कहीं ना कहीं ना Vavilov ने स्पेशली रिकमेंड करते हैं। ठीक, बढ़ते हैं अगले टॉपिक पे। तो अगला टॉपिक हमारे पास क्या होता है, ये पूरा देखो आप, शायद, अ, कलर कॉम्बिनेशन आपको ठीक ना दिख रहा होगा, लेकिन हम थोड़ा सा इसको डाउन करते हैं, शायद मैं इसमें ब्लैक ब्लैक दिखने लगूंगा। क्या मैं इसमें ब्लैक दिखूंगा, बट, बट कोई है नहीं, आप इसको सही तरीके से इसको देख लो। ठीक, यहाँ पे क्या दिख रहा है हमारे पास, पहला चीज बोल रहा है यहाँ से कि जो Vavilov ने थे, एक जो स्पेशली Vavilov की बात कर रहा है, तो Vavilov ने यहाँ पे ढेर सारे, आ, यहाँ पे एक्सपेक्टेशंस की बात किया कि हमारे पास रिसर्च किया किसके बेसिस पे, जीन के बेसिस पे, और इन्होंने 1921 से लेकर 1934 तक एक आठ, एक सौ अस्सी ऐसे ऐसे क्षेत्र को चुना। ठीक, कौन चुना, ऐसे वैसे क्षेत्र को चुना, कहाँ से, पूरे अराउंड द वर्ल्ड, यानी पूरे वर्ल्ड से इन्होंने छोटे-छोटे क्षेत्र चुना, और उसी एरिया में इन्होंने लगभग लगभग इन छोटे-छोटे क्षेत्रों में स्पेशली 65 कंट्रीज थे। कितने थे, 65 कंट्रीज थे। और हिमसेल्फ विजिटेड, मतलब स्वयं ही क्या किया इन्होंने, स्पेशली ही और हिमसेल्फ विजिटेड, और इन्होंने लगभग लगभग 52 कंट्रीज को खुद ही विजिट किया और उसके बारे में इन्होंने बताया। ठीक, आगे Vavilov की जो कलेक्टेड द प्लांट्स, ठीक, रिसोर्सेज थे थ्रू आउट पूरे वर्ल्ड वाइड थे, जिसको हम लोग फाइटोजियोग्राफी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फाइटोजियोग्राफी। और यहाँ पे world with his original phytogeography method, यानी जो ओरिजिनल, अ, फाइटोजियोग्राफी मेथड क्या होता है इसके बारे में बताऊं कि ये कहता है कि ये ऐसा एक ओरिजिन होगा, क्या होगा, एक ऐसा हमारा मेथड होता है, ओरिजिन मेथड होता है, जिसमें हम लोग जगह-जगह जाते हैं, जगह-जगह जाने के बाद उसकी जितने भी वेराइटीज हैं सब वेराइटी को कहीं ना कहीं डिटेल किया जाता है, फिर उसके बाद बताया जाता है, बताया जाता है कि ये लक्षण, ये सिम्टम्स किस वाले प्लांट्स में ज़्यादा दिखाई दे रहा है। ठीक, तो वही मेथड से इन्होंने क्या किया था, इस एरिया को चुना था। आठ एरिया की बात हमने बात किया, आठ एरिया में हमारे पास ये कुछ बेसिक का कंसीडर एरिया है जो Vavilov के स्पेशली कमेंट को दिखाते हैं। कैसे? Vavilov के स्पेशली सिम्टम्स को दिखाते हैं। हमारे पास पहला एरिया मान लो एक एरिया यहाँ पे, दूसरा यहाँ, तीसरा हमको एक एरिया यहाँ दिखा, चौथा यहाँ, पांचवा यहाँ, ठीक, और छठा यहाँ, सातवां ये एरिया था, आठवां ये एरिया था। यानी आठ एरियाज को इन्होंने चुना। आठवें एरिया को चुनने के बाद इन्होंने पूरे पूरे जितने क्रॉप प्लांट्स थे वो सही तरीके से रिकमेंड कर पाए। तो आपको सही तरीके से कलर विजुअल हो पा रहा होगा। एक स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम आगे इसको डिटेल करते हैं। एक स्क्रीनशॉट आप ले लो, फिर हम लोग आगे इसको डिटेल करेंगे, ठीक। चलते हैं, देखते हैं अगले टॉपिक में। अगले टॉपिक में हमारे पास क्या आएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि हमारे जो, अ, Centres of Origin थे, क्या थे? Centres of Origin थे, उसमें पहला सेंटर ऑफ कौन था, था Vavilov के बेसिस पे। तो इसमें कौन सा था? चाइनीज बोल रहा है क्या कि चाइनीज Centres of Origin, क्या चाइनीज Centres of Origin. जब चाइनीज Centres of Origin में पढ़ते हैं तो यहाँ पे ये देखते हैं कि हमारे पास चाइनीज जो Centres of Origin था एक लार्जेस्ट, आ, एक स्वतंत्र, मतलब एक बड़ा सा स्वतंत्र एरिया था जहां पे पूरे के पूरे, आ, कहीं ना कहीं क्रॉप प्लांट्स हमको उगते हुए दिखाई देते थे, ठीक। अब इसमें क्या बोल रहा है कि ये इनमें इंक्लूड थे, कल्टीवेटेड प्लांट ढेर सारे पाए जाते हैं, इनमें इंक्लूड थे क्या क्या थे? माउंटेनियस रीजन थे। माउंटेनियस मतलब इसमें प-, पर्वतीय क्षेत्र ज़्यादा हुआ करते थे। ऑफ सेंट्रल यानी सेंट्रल में पर्वतीय क्षेत्र था, और वेस्टर्न चाइना, किसे? वेस्टर्न चाइना की बात कर रहा है, वेस्टर्न चाइना एंड देयर ढेर सारे जो, आ, आ, लो लैंड्स हैं, निचली भूमि होती है, वहां पे हमारे पास माउंटेनियस एरिया देखने को मिला। और इसमें देखने के लिए कितना मिला, स्पेशली यहाँ पे, आ, एंडेमिक स्पीसीज की बात कर रहा है तो टोटल 136 एंडेमिक स्पीसीजें दिखाई दी, ठीक, जिसमें हमारे ढेर सारे स्पीसीज पाए जाते थे, ठीक। आप इसमें इंक्लूड कर दीजिएगा। यहाँ पे हमारे पास क्या है, मिलेट्स हैं, सोयाबीन्स होगा, ठीक, बॉम्बी, बो, क्या कहते हैं इसको, बॉम्बोस कहते हैं, ओनियन था, तो इसको आप पढ़ लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं, इसको हम, आ, नहीं बताते, ठीक। देखो ये छोटा छोटा पॉइंट्स हैं, आप इसको, आ, टिक करके सही तरीके से देख सकते हैं। टी था, शुगर केन था, हमारे पास सिस्टस स्पीसीज थे, कुकरबिटीसी थे, ठीक, ये ढेर सारे प्लांट्स थे जो उस समय उगाए जाते थे। तो बेसिक चीज़ क्या ध्यान देना है कि जो हमारे चाइनीज Centres of Origin है ये माउंटेनियस रीजन को कवर करता था सेंट्रल, अ, बेसिस पे, ठीक, एंड, uh, सेंट्रल चाइना जो था वो माउंटेनियस रीजन का था, और जो हमारे लोअर लैंड थे वो वेस्टर्न चाइना के अंतर्गत आते थे। और इसमें 136 कुल स्पीसीज थी, ठीक, कितने 136 स्पीसीज थी जो हमको लिस्टेड करते हैं, इंक्लूडेड कितने थे, ये कुछ मटेरियल्स हैं, ये कुछ फसलें हैं जो आपको उगाई जाती थी उस एरियाज में। आगे बात करते हैं इंडिया, क्या बोलता है, इंडियन Centres of Origin. जब इंडियन Centres of Origin की बात करते हैं तो यहाँ पे दो सेंटर था, एक था मेन सेंटर, मेन सेंटर में क्या था, इनमें इंक्लूड था कौन सा था, असम इंक्लूड था और बर्मा। असम और वल-, बर्मा को मिलाकर 117 हमारे कैसे थे, एंडेमिक स्पीसीजें पाई गई, जिसमें पेड्डी था मतलब धान था, आम था, ऑरेंज यानी संतरा था, जूस जूट था और कोकोनट हमारे पास था, ब्लैक पेपर था, यॉम था एंड हमारे पास एग प्लांट्स थे। ये मेन Centres of Origin में आते हैं, ठीक, जो असम और बर्मा के साथ हमारा कंपोज होता था 117 प्लांट्स के साथ यानी स्पीसीज के साथ। आगे बात करते हैं इंडो, बोलता क्या है इंडो म-, अ, क्या मलायम, क्या बोलता है मलायन। इंडो मलायन की बात करते हैं तो इंडो जो हमारा पास मलायन सेंटर्स हैं, इस सेंटर्स में कुल हमारे पास 55 स्पीसीज मिलती थी, ठीक। एंडेमिक स्पीसीज है, इनको इंडो चाइना, ठीक, क्या इनको इंडो चाइना एंड, अ, मलायम, अ, बोलते हैं, ठीक, इस चीज को ध्यान देना। तो इंडो चाइना मतलब चाइना और इंडिया के जो बीच के सेंटर्स थे उस, उस रीजन की बात कर रहा है, ठीक। ये इस पे स्पेशली ये बनाना, जो बनाना था, आ, केला था और कोकोनट मतलब आप जानते ही हो, ठीक। अब उसके बाद शुगर केन है, ब्लैक पेपर है, यहाँ क्लेवेज है, ठीक, मतलब ढेर सारे जो हमारे, अ, अलग-अलग प्लांट्स हैं वो कहीं ना कहीं उगते हुए दिखाई दिए, कहाँ पे, इंडो मलायन सेंटर्स में, ठीक। जब आगे बात करते हैं स्टूडेंट्स, हमारे पास क्या आता है सेंट्रल, अ, जो हमारा एशिया था, क्या था सेंट्रल एस्टिक, क्या होता है एसिटिक बोलते हैं इसको, एसिटिक, सेंट्रल एसिटिक का, अ, Centres of Origin था। सेंट्रल की जब बात करें तो यहाँ पे हमारे पास क्या आता है, नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया आ जाएगा, अफगानिस्तान आ जाएगा, ठीक, उसके बाद, अ, उज़्बेकिस्तान आ जाएगा, हमारे पास ताजिकिस्तान आ जाएगा, ठीक, और वेस्टर्न यहाँ पे, अ, टिनोस्तान की बात करता है, चाइना की बात करते हैं। नियरली हमारे पास, अ, यहाँ से 43 प्लांट्स मिलते थे और ये जो प्लांट्स थे वो अलग-अलग रीजन में इंक्लूड करते थे। इसमें गेहूं से लेकर मटर से लेकर हमारे पास कॉटन था, हमारे पास, अ, एप्पल था, ठीक, हमारे पास गार्लिक थे एंड बनाना था, बीन्स था। ये सारे के सारे जो प्लांट्स थे, हमारा गेहूं सबसे बेस्ट मटेरियल था इस वाले रीजन के, सबसे important potential sources of variety in common wheat, यानी जो हमारे पास गेहूं था वो सबसे ज़्यादा सेंट्रल एशिया में ही देखने के लिए मिलता था। ये चीज़ आपको याद रहे। आगे बात करते हैं यहाँ पे नियर ईस्टर्न बोलता है, near eastern Centres of Origin, यानी नियर ईस्टर्न, ठीक, अ, की बात करें तो यहाँ पे हमको क्या दिखाई देगा, यहाँ पे एशिया जो माइनर एशिया था, क्या था minor Asia and entire Asia की बात करता है, entire Asia of minor Asia, ठीक, वहां पे पूरे पूरे होल जो पूरा एरिया था, ईरान की बात करें, ठीक, हम, अ, ताजिकिस्तान की बात करें, ठीक, उसके बाद, अ, ये देखा जाता है कि ये हाई लैंड्स की बात करते हैं तो यहाँ पे हमारे पास 83 स्पीसीजें मिलती हैं। कितनी मिलती हैं, 83 स्पीसीज मिलती हैं। और ये 83 स्पीसीज हमको कहीं ना कहीं बताती क्या है, इनमें इंपॉर्टेंट जो लिस्टेड था वो 9 स्पीसीज थे। कितने थे, 9 स्पीसीज लिस्टेड थे।
और इसमें हमारा सबसे बेस्ट स्पीसीज था क्या, हमारे पास जो हमारा गेहूं होता है, हमारे पास रे होता है, ये सबसे ज़्यादा थे। और इसमें हमारे पास सब ट्रॉपिकल जो रीजन्स थे उस स्पीसीज में हमारे ढेर सारे टेम्परेटिव फ्रूट्स थे। कैसे थे? ढेर सारे हमारे फ्रूट्स थे, ठीक। हम लोग फ्रूट्स भी वहाँ पे देखे, हम लोग चेरी को देखे, ठीक। आगे बात करते हैं, कुछ हमारे पास क्रॉप प्लांट्स थे जिसको फॉरगे, अ, बोलते हैं, क्रॉप प्लांट्स, क्रॉप प्लांट्स हमारे पास हो जाता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, अल, अ, फल्फा, अल्फल्फा प्लांट्स, कवर्स एंड आके अदर्स मटेरियल्स हमको कहीं ना कहीं उस एरिया में देखने के लिए मिले। कितने स्पीसीज रहेंगे, इस स्पीसीज को नाम देना, बस यही आपके लिए बेस है, ठीक। तो यहाँ पांचवें पॉइंट्स की बात करें, पांचवें पॉइंट्स में हमारे पास क्या है, हमारे पास पांचवां पॉइंट दिखाई दे रहा है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, मेडिटेरेनियन एरिया बोलते हैं। यहाँ पे हमारे पास क्या मिलता है, 84 स्पीसीज मिलते हैं। कितने? 84 स्पीसीज मिलेंगे। ये जो स्पीसीज थे इंक्लूडेड थे कहाँ पे, जो हमारे पास बॉर्ड्रेस, क्या बोलता है, बॉर्ड्रेस ऑफ द, जो हमारा, अ, मध्य सागर था, मध्य सागर के बीच ये पूरा पूरा स्पीसीज हमको दिखाई देता था। अब यहाँ पे हमारे जो स्पीसीज थे उसमें ढेर सारे कॉमन स्पीसीज थे। ये गेहूं देख रहे हो, गेहूं और पत्ता गोभी जो या गोभी जिसको बोलते हो आप लोग, ये ज़्यादा था, ठीक, ये ज़्यादा देखने के लिए मिलता था। और हमारे पास अलग-अलग स्पीसीज थे, खासकर ये जो पूरा ये रीजन था ये हमारा वेजिटेबल बोलता है क्या कि यहाँ पे cultivated vegetables had their origin of the region, यानी सबसे ज़्यादा यदि वेजिटेबल्स की बात करें तो इस रीजन में देखने के लिए हमको मिलता था। आगे जब बात करते हैं अगले नंबर पे, सिक्स नंबर पे, यहाँ पे बोलता है एबे, एबेसियंसन, एबेसियंसन Centres of Origin की बात करें तो हमारे पास क्या मिलता है यहाँ पे, इस रीजन में इंक्लूड होता था क्या, एथोपिया जो हमारा था, एथोपिया एंड उसके जो बाकी पार्ट्स हैं जिसमें हमको क्या देखा, आ, बोला है सोमालिया, क्या सोमालिया, सोमालिया की बात करें या सोमालिया की बात करें तो सोमालिया एंड बाकी जो हमारे पास एथोपिया था इसमें लगभग हमारे पास 38 स्पीसीज मिलते थे, ठीक। और इसमें भी हमारे पास क्या था, स्पेशली गेहूं मिलता था, बेरी मिलता था एंड हमारे पास जो सेम्स थे वो मिलते थे, काफ़ी मिलते थे, कस्टर्ड बीन मिलता था एंड लेडी फिंगर यानी आपकी भिंडी भी देखने के लिए मिलती थी इस एरिया में। बात करेंगे आठवें नंबर पे स्टूडेंट्स, तो बेसिक चीज़ है यहाँ पे साउथ मैक्सिकन बोलता है कि साउथ मैक्सिकन जो एरिया था या सेंट्रल अमेरिका था वहाँ की बात करें, सेंट्रल अमेरिका और साउथ मैक्सिकन एरिया एक रीजन था और इस रीजन में हमको क्या दिखाई दिया, इंक्लूड दिखाई दिया ढेर सारा मटेरियल। ये मैक्सिको जो था, क्या डॉट ऑफ मैक्सिको जो था, मैक्सिको का सबसे ज़्यादा एरिया इसी, अ, रीजन आप में आता है, सेंटर ऑफ ओरिजिन में आता है। तो मैक्सिको के साथ साथ हमारे ढेर सारे अलग-अलग जो पूरे रीजन थे वो इसी एरिया में आते थे और इस एरिया में हमको प्लांट जो कल्टीवेटेड प्लांट्स थे वो ढेर सारे थे और ये प्राइमरी सेंटर ऑफ ओरिजिन का पार्ट बताता है। इसमें कौन आ जाएगा, कॉर्न आ जाएगा, ठीक। और यहाँ पे हमको स्वीट पोटैटो आ जाएगा, ठीक, जिसको आप कंदा कहते हो गांव में, क्या कहते हैं, कंदा कहते हो, और मीठा आलू, ठीक, उसकी बात कर रहा है, ठीक। अगले नंबर पे हमारे पास क्या हो जाएगा, रेड पेपर की बात कर रहा है, रेड पेपर की बात करें एंड हमारे पास क्या मिल जाएगा, अपलैंड कॉटन मिल जाएगा, पपाया मिल जाएगा, हमारे पास, अ, ग्रे यानी अंगूर मिल जाएंगे, टोबैको मिल जाएगा और अदर प्लांट्स इस रीजन्स में आते थे जो सबसे ज़्यादा कहीं ना कहीं हमको प्रतीत होते थे, ठीक। आगे जब बात करते हैं अगले नंबर पे हमारे पास लास्ट टॉपिक है यहाँ पे साउथ अमेरिकन, और क्या बोलता है, South American centre of origin. South American centre of origin में जब हम आगे बढ़ते हैं धीरे धीरे तो हमारे पास क्या होता है, और यहाँ पे कुछ स्टेज, स्टेज मिलते हैं हमारे पास। पहला स्टेज हमारे पास क्या होता है, यहाँ पे हमारे पास जो पह-, पहले स्टेज थे बाबुलो, अ, Vavilov के बेसिस पे, ठीक, वो ये दिखाते थे कि हमारे जो एरियाज हैं वो कैसे हैं। सबसे पहला पार्ट हमारे पास क्या होगा कि जो हमारा पेरू एरिया था, क्या था, पेरू वाला एरिया था, यहाँ पे पेरुवियन की बात कर रहा है, तो हमारे पास बेबीलोन है, बेबीलोन जो सेंटर थे उनके बेसिस पे देखे तो सबसे बा-, बड़ा बात करता है कि ये हाई माउंटेनियस रीजन है, क्या है, हाउ हाई माउंटेनियस रीजन है, और इस रीजन में जितने भी हमारे, अ, सिविलाइजेशंस के पार्ट रहे हैं वहाँ पे सबसे ज़्यादा होम में यानी घर में लोगों ने क्या बताया, तो यहाँ पे टोमेटो की बात किया, पोटैटो की बात किया, रेड पेपर की बात किया, एंड जो हमारे, अ, चिलिकोना होता है, क्या सिनकोना इसको बोलते हैं, सिनकोना एंड टोबैको, उसके बाद हमारे पास पम्पकिन्स मिल जाएगा, हमारे पास कॉटन मिल जाएगा, इसकी खेती उस लोग करते थे। आगे बात करते हैं चिलो सेंटर्स की, तो यहाँ पे हमारे क्या मिल जाएगा, हमारे पास यहाँ पे जो सारे जो ले थे वो आइसोलैंड थे, कैसे थे, आइसोलैंड थे, खासकर आइसलैंड की बात करते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे हमको आइसलैंड मिला और आइसलैंड में हमको कॉस्ट ऑफ यहाँ पे साउथेरियन की बात करते हैं, तो साउथेरियन, अ, चिल विच द, ठीक, कंसीडर्ड, यहाँ पे बात करेगा कि considered to be the region of origin of potato, यानी ये जो रीजन है ये केवल पोटैटो को कवर करता है। आगे जो ब्राजील था एंड पेरू का सेंटर था, इसको ब्राजीलियन हमारे पास ब-, मतलब ब्राजील और पेरू सेंटर्स को आपस में मिला दिया हमने। यहाँ बोला क्या, द इम्पोर्टेंट क्राफ्ट यहाँ पे, अ, नेटिव, अ, टू ब्राजील एंड, अ, यहाँ पे पेरिगो, यानी पेरी और, अ, सॉरी हमारे जो पेरू था और ब्राजील था इसके, अ, मध्य के जो एरिया थे उसको मिलाने के बाद हमारे बेसिक चीज़ों को बता दिया गया कि ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं। हमारी लाइट ऑफ हो चुकी है, हम इसको थोड़ा सा ऑन कर लेते हैं, ठीक। ये जो ब्राज़ील और बाकी जो एरिया था उसके एरिया की बात कर रहा है कि ब्राज़ील और पेरू के रीजन्स में हमको क्या दिखाई दिया, हमको यहाँ पे ग्राउंड नट दिखाई दिया, क्रेशर दिखाई दिया, हमको ट्यूबर ट्री दिखाई दिया, एंड जो बाकी हमारे पास पाइनएप्पल दिखाई दिया। ये पूरे के पूरे एविडेंस के बेसिस पे हमारे पास आठ सेंटर कहीं ना कहीं लेके आए बेबीलोन। तो मैंने देखो ज़्यादा कुछ किया नहीं है इस पूरे वीडियो में, मैंने स्पेशली आपको, अ, केवल रिक्वायर्ड किया है। आपके सामने स्लाइड चल रहा था, ये स्लाइड आप स्क्रीनशॉट करके नोट्स कर लेना, क्योंकि ये दस नंबर का क्वेश्चन है, B.Sc. 3rd Year के Botany में लगातार कई बार आया है। तो आपके लिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस क्वेश्चन को जल्दी से कंप्लीट कर लें ताकि आपका पूरा पूरा टॉपिक कंप्लीट हो पाए। ठीक, मैं कुछ और स्लाइड दिखा दे रहा हूं, आप उसको कॉपी कर लो। ठीक, आ, जल्दी से थोड़ा सा, ठीक। यहाँ पे देखो ये कुछ कॉपी है Vavilov के कंसीडर्ड मटेरियल है जेनेटिक्स बेसिस पे, आप इसको कॉपी कर सकते हैं। ये कॉपी करके आप सही तरीके से देख सकते हैं। यहाँ पे कल्टीवेटेड प्लांट्स एंड Vavilov के बीच जितने भी आपके अकॉर्डिंग मटेरियल हैं वो यहाँ पे आपको दिखाई दे दिए गए हैं, ठीक। तो मैंने ये आपके नोट्स के लिए बताया था। ये बचता है क्लास नंबर अगला, तो इस अगले क्लास में छोटा सा है, वैसे मैं इस सीरीज को बताऊं या ना बताऊं कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको सही तरीके से रख सकते हैं। तो बेस्ट ऑफ लक, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपको टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।